हेलो दोस्तों, आज बना रहे हैं palakkepakaude. 200 ग्राम के करीब पालक लिया है, दो दाने प्याज के, दो दाने आलू। प्याज को हम स्लाइस में काटेंगे और आलू को हम कद्दूकस कर देंगे। पालक को हम मोटा मोटा काट देंगे। पालक हमारा कट चुका है। प्याज हमने स्लाइस में काटा है और आलू को हमने कद्दूकस कर दिया है। कटा हुआ पालक हम एक बाउल में पूरा मिला देंगे और कद्दूकस किया हुआ आलू और स्लाइस में कटा हुआ प्याज हम इसमें मिक्स कर देंगे। इसमें डालेंगे एक चम्मच नमक। नमक डालने से सब्जियों से पानी निकलना शुरू हो जाता है। तो सब्जियों में हमने नमक मिक्स कर दिया है। इसको पाँच मिनट के लिए हम छोड़ देंगे। पाँच मिनट पूरे हो चुके हैं, सब्जियों से पानी निकल चुका है। अब हम इसमें डालेंगे बारीक कटे हुए हरी मिर्च, बारीक कटा हुआ अदरक, लहसुन और हरा धनिया। इसको हम मिक्स कर देंगे। इसमें हम डालेंगे आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच गरम मसाला और आधी चम्मच धनिया पाउडर और आधे से भी कम इसमें हम डालेंगे काली मिर्च पाउडर। इसको हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब मिक्स किए हुए सब्जियों में हम डालेंगे पकौड़ों को क्रिस्पी करने के लिए चावल का आटा, जिससे कि हमारी पकौड़ियाँ बहुत ही क्रंची और क्रिस्पी बने। इसको हम अच्छे से मिला देंगे पूरी सब्जियों में। पूरा मिला दिया है हमने इसमें। अब हम इसमें डालेंगे बेसन। बेसन को आप धीरे धीरे ही मिलाना, पूरा बेसन एक ही समय मत डालना। तो हम आधा आधा करके बेसन इसमें मिक्स कर देंगे और जो बाकी बचा हुआ बेसन है उसको भी हम इसमें मिक्स कर देंगे। तो हमने इसमें पूरा ही मिक्स कर दिया है और हमने इसमें पानी का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं किया है। जो सब्जियों से पानी निकला था उसी से पूरा बैटर हमारा तैयार हो गया है। अब इनकी हम छोटी-छोटी लोई बना लेंगे। आप बड़ा भी बना सकते हो और छोटी भी बना सकते हो। तो हमने मीडियम साइज़ की बना रखी है। आप इसको कोई भी शेप दे सकते हो। छोटी-छोटी लोई बनाकर पहले हम इसको एक प्लेट में रख देंगे तो हम छोटी हल्के हल्के हाथों से इसको प्रेस करना है, ज़्यादा दबाव नहीं देना है। एक कढ़ाई में हमने पहले ही तेल गरम करने को रख दिया है। तेल हमारा बहुत गर्म हो चुका है। अब हम इसमें बने हुए बाउल धीरे धीरे डाल देंगे। एक एक करके डालेंगे। तो हमने इसमें बनी हुई छोटी छोटी लोइयाँ पूरी डाल दी हैं और ये लोई हमारी तैयार हो चुकी है। हमने इसको मीडियम फ्लेम में ही बनाया है ताकि अंदर से ये अच्छे से पक जाए, कच्ची ना रहे। इनका कलर कितना अच्छा लग रहा है। तो हाँ, ये हमारी पूरी बन चुकी हैं। इससे पूरा तेल हम इसको हम पूरी निकाल देंगे और तेल इससे निकल जाए, फिर हम इसको एक प्लेट में रख देंगे। तो तेल हमारा पूरा निकल चुका है पकौड़ियों से। इनको हम एक प्लेट में अच्छे से निकाल देंगे। और हमारा जो दूसरा बैच तैयार हो रहा है उसको भी हम अब धीरे धीरे तेल में डाल देंगे। तो आप अपने हिसाब से जैसी भी पकौड़ियाँ बनाना चाहते हो बना दीजिए और तेल में डाल दीजिए। जो भी आकार देना चाहते हैं उस हिसाब से आप बना सकते हैं। तो हमारी पकौड़ियाँ लो मीडियम फ्लेम में अच्छे से बन रही हैं। फ्लेम को ज़्यादा हाई मत करना, नहीं तो पकौड़ियाँ बाहर बाहर से पक जाती हैं और अंदर अंदर से कच्ची रह जाती हैं। तो हमको इनको लो मीडियम फ्लेम में ही अच्छे से पकाना है, हाई फ्लेम में नहीं पकाना है। तो हमारी पकौड़ियाँ पक रही हैं, ये देखिए बहुत अच्छी लग रही है ना। तो आप कैसे भी इनको बना सकते हैं। और हमने थोड़ी सी पकौड़ियों को लच्छेदार भी बना रखा है। तो आप चाहे गोल साइज़ दीजिए, आप चाहे लच्छे साइज़ बना सकते हैं। पकौड़ियाँ हमारी हो गई हैं तैयार। इमली की चटनी के साथ ये बहुत टेस्टी लगती हैं। तो आप बनाइए, इंजॉय कीजिए। और मेरी रेसिपी आपको अगर पसंद हो तो इसको लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करना ना भूलना। और चैनल को subscribe करना बिल्कुल मत भूलना। तो मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।